दोस्तों सभी स्वागत है आपके अपने चैनल स्टडी कुल में। आज है 26 December 2022 और आज के दिन से करंट अफेयर के जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। वीडियो क्लास में आपसे क्वेश्चन ही पूछूंगा जिसका वो कमेंट बॉक्स में देना है। आज के करंट अफेयर के पीडीएफ फाइल आप वीडियो डिस्क्रिप्शन डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ अपने टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर आपको daily Current Affairs के पीडीएफ फाइल मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में एसबीआई फंड्स मैनेजमेंट ने किसे अपना नया एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया है? तो अभी एसबीआई फंड्स मैनेजमेंट ने शमशेर सिंह को अपना नया एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। अब एसबीआई, तो एसबीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? State Bank of India, Hindi में इसे भारतीय स्टेट बैंक कहते हैं। एसबीआई की स्थापना कब हुई? 1 जुलाई 1955 में। एसबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में। और वर्तमान में एसबीआई के अध्यक्ष कौन है? दिनेश कुमार खारा। और वर्तमान में एसबीआई के एमडी कौन है? आलोक कुमार चौधरी। अच्छा, एसबीआई बैंक की टैगलाइन क्या है? तो the banker to every Indian, और ये है एसबीआई बैंक का लोगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारत की 16 फार्मेसी और फार्मा कंपनियों को ब्लैक लिस्ट किया है? तो अभी नेपाल देश ने भारत की 16 फार्मेसी और फार्मा कंपनियों को ब्लैक लिस्ट किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। और इन 16 फार्मेसी में बाबा रामदेव की कंपनी भी है। अब नेपाल, तो आप इस मैप में देखिए, ये है नेपाल और ये है नेपाल का फ्लैग। नेपाल की राजधानी क्या है? काठमांडू। नेपाल की करेंसी क्या नाम है? नेपाली रुपया। नेपाल की राजभाषा क्या है? नेपाली। नेपाल की संसद क्या नाम है? राष्ट्रीय पंचायत। और वर्तमान में नेपाल के राष्ट्रपति कौन है? विद्या देवी भंडारी। और वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? शेर बहादुर देउवा। अच्छा दोस्तों, भारत और नेपाल के बीच में कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? तो सूर्यकिरण डिफेंस एक्सरसाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय नौसेना ने कहाँ पर सबमरीन आईएनएस अर्नाला लॉन्च किया है? तो अभी भारतीय नौसेना ने चेन्नई में सबमरीन आईएनएस अर्नाला लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। अब इस सबमरीन को भारतीय नौसेना ने लॉन्च किया है। तो भारतीय नौसेना की स्थापना कब हुई थी? 26 जनवरी 1950 में। भारतीय नौसेना का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नई दिल्ली में। और वर्तमान में भारतीय नौसेना यानी नौसेना प्रमुख कौन है? Admiral R Hari Kumar. अच्छा, नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 4 दिसंबर को मनाया जाता है। और भारतीय नौसेना का आदर्श वाक्य क्या है? सानो वरुणा। और ये है भारतीय नौसेना का लोगो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो का आगामी चंद्रयान 3 मिशन किस देश के वैज्ञानिक उपकरणों को ले जाएगा?
तो अभी इसरो का आगामी चंद्रयान थ्री मिशन ये अमेरिका देश के वैज्ञानिक उपकरणों को ले जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। अब इसरो, तो इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है? Indian space research organisation, Hindi में इसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन कहते हैं। इसरो की स्थापना कब हुई? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेंगलोर में। और वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ। अच्छा, इसरो के संस्थापक कौन थे? तो विक्रम साराभाई। और इसरो का आदर्श वाक्य क्या है? Space technology in the service of humankind. और ये है इसरो का लोगो। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में मीराबाई चानू ने 2022 आईडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो अभी मीराबाई चानू ने 2022 आईडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। आप इसमें से देखिए, ये हैं मीराबाई चानू और इन्होंने भी हाल ही में 2022 आईडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीता है। इन्होंने उनचास किलोग्राम महिला वर्ग कैटेगरी में ये रजत पदक जीता है। अच्छा, ये आईडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप ये आयोजित कहाँ हुई है? तो ये कोलंबिया के बोगोटा में आयोजित हुई है, जिसमें स्वर्ण पदक चीन की जियांग हुई हुआ ने 206 किलोग्राम वजन उठाकर 2022 आईडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। और चीन की ही है हो जुई, इन्होंने 198 किलोग्राम वजन उठाकर 2022 आईडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता है। तो इतनी जानकारी आप इस क्वेश्चन के बारे में याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के 19 शहरों में 24/7 पाइपलाइन वाली पेयजल परियोजना नल से पानी शुरू की है? तो अभी ओडिशा के मुख्यमंत्री ने राज्य के 19 शहरों में 24/7 पाइपलाइन वाली पेयजल परियोजना नल से पानी शुरू की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। अब इस योजना को ओडिशा ने शुरू किया है। तो आप इस मैप पे देखिए, ये है उड़ीसा। अच्छा, उड़ीसा आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और वेस्ट बंगाल, इन चार राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है। उड़ीसा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा का गठन कब हुआ? 26 जनवरी 1950 में। उड़ीसा में लोकसभा की 21 सीटें हैं, राज्यसभा की 10 सीटें हैं और विधानसभा की एक सौ सैंतालीस सीटें हैं और उड़ीसा में कुल 30 जिले हैं। वर्तमान में उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, राज्यपाल हैं गणेशी लाल और मुख्य न्यायाधीश हैं एस मुरलीधर। अच्छा, उड़ीसा में कौन कौन से नेशनल पार्क है? सिमलीपाल नेशनल पार्क है, भितरकनिका नेशनल पार्क है, सुनेबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवाड़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसी पल्लई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिरमाथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, सतकोसिया टाइगर रिजर्व है और नंदनकानन चिड़ियाघर है। अच्छा, उड़ीसा में कौन कौन सा फेमस डांस है? ओडिसी, छऊ, पाइका, घुमरा, दलखाई, रणपा, बागा और डंडा। उड़ीसा में चिल्का लेक है और ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। तो आप ये याद रखिएगा, ये एग्जाम में कई बार पूछी जाती है। तो भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक चिल्का लेक ये उड़ीसा में है। अच्छा, उड़ीसा में ही अंशुपा झील है, पाटा झील है और कंझिया झील भी है। उड़ीसा में हीराकुंड बांध है, मंदिरा बांध है, गोदाहड़ा बांध है, पिता महल बांध है और डेरा बांध है। उड़ीसा में जगन्नाथ टेम्पल है, लिंगराज टेम्पल है और कोणार्क सूर्य टेम्पल है। उड़ीसा में दुर्गा पूजा मनाया जाता है, नुआखाई महोत्सव मनाया जाता है, रजा पर्वा महोत्सव मनाया जाता है, कलिंग यात्रा महोत्सव मनाया जाता है और छतर यात्रा महोत्सव मनाया जाता है। तो इतनी जानकारी आप उड़ीसा के बारे में याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2021-22 किसने जीता है? तो अभी रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2021-22 ये सुदीप सेन, शोभाना कुमार और संजय के रॉय इन तीनों ने जीता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। आप इसमें देखिए, ये हैं सुदीप सेन, ये हैं शोभना कुमार और ये हैं संजय के रॉय और इन तीनों ने भी हाल ही में रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2021-22 जीता है। सुदीप सेन ने कविता के गद्य, रचनात्मक, नॉन फिक्शन और फोटोबायोग्राफी के संग्रह anthropocene climate change contagion conclave में अपनी उल्लेखनीय काम के लिए ये पुरस्कार जीता है। और शोभना कुमार ने जापान के हाइबुल शैली में कविताओं के संग्रह a sky full of bucket list में अपने शानदार काम के लिए टैगोर पुरस्कार जीता है। और सामाजिक उपलब्धियों के लिए टैगोर पुरस्कार संजय के राय को कला के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया गया है। तो इतनी जानकारी आप इस क्वेश्चन के बारे में याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एफ I H hockey विश्व कप 2023 के लिए भारतीय टीम का कप्तान किसे बनाया गया है? तो अभी हरमनप्रीत सिंह को एफ I H hockey विश्व कप 2023 के लिए भारतीय टीम का कप्तान बनाया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। आप इसमें देखिए, ये है हरमनप्रीत सिंह और इन्हीं को भी हाल ही में एफ I H hockey विश्व कप 2023 के लिए भारतीय टीम का कप्तान बनाया गया है। अब एफ I H, तो एफ I H का फुल फॉर्म क्या होता है? International hockey federation, Hindi में इसे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ कहते हैं। एफ I H की स्थापना कब हुई? 7 जनवरी 1924 में। एफ I H का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड के लुसाने में। और वर्तमान में एफ I H के अध्यक्ष कौन है? तैयब इकराम। आप इसमें देखिए, ये हैं तैयब इकराम। और वर्तमान में एफ I H के सी ई ओ कौन है? थियरी वेल। आप इसमें देखिए, ये हैं थियरी वेल और ये है एफ I H का लोगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चलपति राव का निधन हुआ है, वह कौन थे?
तो चलपति राव ये एक साउथ एक्टर थे और इन्हीं का भी हाल ही में निधन हो गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। आप इसमें देखिए, ये हैं चलपति राव और इनका भी हाल ही में अठहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है और ये साउथ के फेमस एक्टर थे। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में भारत और किस देश के वायुसेना के बीच पहला द्विपक्षीय हवाई युद्ध अभ्यास वीर गार्जियन 2023 आयोजित होगा? तो अभी भारत और जापान देश के वायुसेना के बीच पहला द्विपक्षीय हवाई युद्ध अभ्यास वीर गार्जियन 2023 आयोजित होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। अब ये आयोजित कब होगा? तो 16 जनवरी 2023 से 26 जनवरी 2023 तक आयोजित होगा। और कहाँ पर आयोजित होगा? तो ये हयाकुरी और इरुमा एयरबेस में आयोजित होगा। अब ये युद्ध अभ्यास से रिलेटेड प्रश्न है। तो अभी भारत और सिंगापुर की सेनाओं के बीच अग्नि वॉरियर नामक सैन्य अभ्यास हुआ था। कहाँ पर हुआ था? महाराष्ट्र में हुआ था। भारत और सिंगापुर की नौसेना के बीच सिम्बक्स नामक सैन्य अभ्यास हुआ था। भारत और फ्रांस की वायुसेना के बीच गौ नामक सैन्य अभ्यास हुआ था। भारत, तंजानिया और मोजाम्बिक की सेनाओं के बीच प्रथम त्रिपक्षीय अभ्यास हुआ था। अमेरिका और दक्षिण कोरिया के बीच विजिलेंट स्टॉर्म नामक सैन्य अभ्यास हुआ था। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पैसक काकाडू ऑस्ट हिंद 22 नामक सैन्य अभ्यास हुआ था। भारत और रूस के बीच वार्षिक संयुक्त सैन्य परीक्षण हुआ था। भारत की नौसेना ने तटरक्षा अभ्यास सी विजिल 2022 का भी हाल ही में आयोजन किया था। भारत और ओमान की नौसेना के बीच नसीम अल बहार सैन्य अभ्यास हुआ था और अभी हाल ही में भारत और नेपाल की सेनाओं के बीच सूर्य किरण अभ्यास हुआ था। तो इतनी जानकारी आप सैन्य अभ्यास से रिलेटेड याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ब्रिटिश पत्रिका एम्पायर में अब तक के 50 महानतम अभिनेताओं की सूची में किसे शामिल किया गया है? तो अभी अभिनेता शाहरुख खान को जारी ब्रिटिश पत्रिका एम्पायर में अब तक के 50 महानतम अभिनेताओं की सूची में शामिल किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, हाल ही में लगातार कितनी बार महाराष्ट्र ओपन की टाइटल स्पॉन्सर टाटा मोटर्स बना है? तो अभी लगातार पांच बार महाराष्ट्र ओपन की टाइटल स्पॉन्सर टाटा मोटर्स बना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। अब ये टाइटल स्पॉन्सर टाटा मोटर्स बना है तो टाटा मोटर्स की स्थापना कब हुई थी? 1945 में। टाटा मोटर्स का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में। और टाटा मोटर्स के संस्थापक कौन थे? जहांगीर रतन जी दादा भाई टाटा। आप इसमें देखिए, ये हैं जहांगीर रतन जी दादा भाई टाटा। और वर्तमान में टाटा मोटर्स के अध्यक्ष कौन है? नटराजन चंद्रशेखर। आप इसमें देखिए, ये है नटराजन चंद्रशेखर। और टाटा मोटर के सीडीओ कौन है? मार्टिन उहलारिका। और टाटा मोटर्स के पेरेंट कौन है? टाटा ग्रुप। और ये है टाटा मोटर्स का लोगो।
और अब बारी है लास्ट वीडियो में पूछे क्वेश्चन के आंसर की। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे पूछा था हाल ही में प्यूमा इंडिया ने किस अभिनेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। तो अभी प्यूमा इंडिया ने अनुष्का शर्मा को नया अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। और आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगे बिकने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? ये हैं चार ऑप्शन। इन चारों ऑप्शन से जो भी एक राइट आंसर होगा वो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। तो दोस्तों आज आपको वीडियो कैसा लगा हमें लाइक और कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ एजुकेशन वाले ग्रुप में जरूर शेयर करेगा। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप वीडियो डिस्क्रिप्शन और हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि daily Current Affairs के वीडियोस आपको सबसे पहले मिल पाए।